Hello friends, welcome back my YouTube channel M S maths, जहां मैं अपलोड करता हूं B S c mathematics and physics related video lecture. और iit jam के टॉपिक में आज हम बात करने वाले हैं variable separable of variable. So actually differential equation का सबसे सिंपल जो मेथड होता है और बेसिक मेथड, सबसे पहले हमको यही चेक करना होता है कि वो वेरिएबल ऑफ है ना, वो, वो जो वेरिएबल है वो सेपरेबल है या नहीं है, मतलब एक दूसरे से सेपरेट होके सीधा इंटीग्रेशन करता है। एक्चुअली differential equation क्या होता है? differential equation फंक्शंस का क्या होता है कि डिफरेंशिएशन होता है, तो अपने को क्या करना वापस उसका इंटीग्रेशन करना। सो यार जो differential equation का जो Solution होता है वो एक्चुअली उसका डिफरेंशिएशन होता है, तो उस Solution का इंटीग्रेशन करने में अपने को वापस Function मिल जाता है। तो ये जो differential equation है, अब ये फॉर्मेट क्या होना चाहिए कि यहाँ पे dy by D x और ऊपर Function न्यूमरेटर में क्या होना चाहिए, function of x and denominator में Function ऑफ वाई होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता या फिर कहीं ऐसा मिल जाए कि d x by d y is equals to यहाँ पे आपके पास में Function है ना, यहाँ पे आपके पास में Function ऑफ वाई होना चाहिए और यार यहाँ पे आपके पास में Function ऑफ एक्स होना चाहिए। इसका सीधा सा मीनिंग ये है कि जब भी हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें या फिर ये ऊपर नीचे कहीं भी, भी हो सकता है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, बट मतलब मतलब एक जनरल अगर हम बात करें तो वो ये होना चाहिए। ओके, तो इससे क्या होगा कि जब भी हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो जिसके रेस्पेक्ट में आपको इंटीग्रेशन करना है वो चीज उसके वो Function उससे रिलेट कर लेगा। ओके, हम इसके एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं और यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। सो एग्जाम्पल में हमारे पास में dy by d x is equal to e to the power x plus y plus ये हो जाएगा x square into e to the power y। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको यहाँ पे थोड़ा सेपरेट करने की कोशिश करते हैं। तो यार इसको मैं लिखता हूँ e to the power x into e to the power y plus x square e to the power y। So then यहाँ से e power जो y है वो यार कॉमन आ रहा है, तो ये हो जाएगा e to the power x plus x square. तो अब ये जो पूरा Function है वो x का Function है और यार ये Function ऑफ y है। ओके, ये y Function है और यार ये क्या है, x का Function है। तो हम क्या करेंगे, इसको x की तरफ भेज देंगे या फिर हम क्या कर सकते हैं, इधर x को ले आएंगे और यार इसको इधर भेज देंगे। तो यार इस कंडीशन में यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्चुअली y को आपको ऐसा रखना है जिसके साथ में y का Function होता है और x को आपको ऐसा रखना है जिसके साथ में x का Function होता है। सो यार यहाँ पे अगर मैं ऐसे लिखूं one upon e power y d y हो जाएगा, तो इसका इंटीग्रेशन बिल्कुल इजीली हो जाएगा। एंड then यहाँ पे e power x plus x square यहाँ पे है तो ये हो जाएगा डी एक्स। सो यार इस केस में ये क्या हो जाएगा, ई पावर माइनस वाई हो जाएगा और इसका हम यहाँ पे इंटीग्रेशन करेंगे और यहाँ e power x d x कर देंगे और उसके साथ में हो जाएगा x square d x plus आप कांस्टेंट लिख सकते हैं। ओके, यहाँ पे हम कांस्टेंट लिख देंगे। सो यहाँ पे अगर मैं इसका इंटीग्रेशन करूंगा तो minus e to the power minus of y हो जाएगा, माइनस नीचे आएगा, is equals to यहाँ e to the power x का e to the power x रहेगा और यार एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, x cube by three plus ये सी हो जाएगा। सो यार ये भी इसका Solution हो सकता है, या फिर आप जनरली इसको लिखना चाहे तो one upon e power y is equal to e power x plus x cube over three plus c हो जाएगा। माइनस उधर भेज सकते हैं या फिर इस पूरे को एक तरफ लिखना चाहे तो एक्स भी लिख सकते हैं, x power one या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, एक्स पावर वन इसको उधर ले जाएंगे और उसका एल सी एम ले लें, ई पावर वाई हो जाएगा। ओके, प्लस यहाँ पर हो जाएगा x cube e power y three plus ये हो जाएगा e power y into c is equal to zero. So यार ये जो है वो इसका एक आंसर हो सकता है। सो यार ये जो था वो इसका फर्स्ट टाइप था कि सेपरेबल ऑफ वेरिएबल में आपको इस टाइप का मिल सकता है। अब हम इसके सेकंड टाइप को देखते हैं। सेकंड टाइप में एक एक फॉर्मेट जो है वो फिक्स फॉर्मेट है। अब वो फिक्स फॉर्मेट क्या है हम उसको समझ लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे फिक्स फॉर्मेट ये है कि जब भी आपके पास में इस टाइप का एक सेफ होता है, सेफ ऑफ इक्वेशन ये होना चाहिए dy by D x. यहाँ पे अगर आपके पास में गिवन है, this is the second type of separable of variable, so a differential equation of the form dy by dx f a x plus b y plus c, that is equation number one. अब यहाँ पे क्या करना है कि ये जो लिखा है ना यार, इसको क्या करते हैं हम we let कर देते हैं। यहाँ पे ये जो लिखा इसको हमने we let कर दिया। तो अब हमने यहाँ पे इसका इसको we let किया तो ये हो जाएगा यहाँ पे आ, ओके, ये we let कर दिया। अब क्या करेंगे, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो यार x का रेस्पेक्ट डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये a हो जाएगा प्लस b हो जाएगा, y का करेंगे तो dy by D x हो जाएगा और यार c का जीरो हो जाएगा is equal to यहाँ हो जाएगा dv by D x. तो यार यही चीज हमने यहाँ पे लिखी है, मतलब a plus b dy by d x is equal to यहाँ हो जाएगा dv by D x. अब ये जो हमारे पास में आया है इसको हमको रिप्लेस करना है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे कि ये जो चीज है dy by D x है, sorry d v by d x है, और यहाँ से अब अगर मैं इसकी जगह से इसको मैं यहाँ पे क्या करूँ, dy by D x को यहाँ से फ्री करता हूँ। एक्चुअली हमको क्या करना है, dy by D x को dy by D x की वैल्यू निकालनी है। So dy by d x की मैं अगर उसको फ्री करता हूँ तो यार ये माइनस ए उधर जाएगा और वन ये बी मल्टीप्लाई में तो नीचे चला जाएगा। तो अब ये dy by D x और ये dy by D x दोनों इक्वल हो जाएंगे। So from equation number one and from from equation number one and two, तो दोनों को इक्वल कर देंगे। यार जब इक्वल करेंगे तो अगेन आपको d v by d x यहाँ से क्या करना है, बाहर निकालना। सो यार d v by d x को बाहर निकालेंगे तो अब आप देख सकते हैं कि ये पूरा जो है वो v का Function है, this is the function of v। तो यार Function ऑफ v है तो इसको हम क्या करेंगे, v के पास में लाएंगे तो यार उसका इंटीग्रेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा, और सिमिलरली x वाले को एक तरफ लेंगे। अब दोनों को इंटीग्रेट कर देंगे और बिल्कुल वेरिएबल मतलब जो वेरिएबल जिसका है जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है उसको उसके पास में ले जाके सेपरेट कर देंगे। So this is the separable of variable. So मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन इसका करता है और उस क्वेश्चन में हम इसको देखते हैं कैसे हम इसको कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको एक जो फॉर्मेट है वो देखना पड़ेगा कि यहाँ पे वो फॉर्मेट फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सो यार a x plus b y, okay function ये होना चाहिए x plus b y plus c, तो यार वो उसका Function है आपके पास में। So now first of all आपको क्या करना पड़ेगा, इसको we let करना है। तो यहाँ पे आपके पास में जो एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिखा ना x plus y plus one, so यार इसको we let करेंगे और इसका x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो यार ये हो जाएगा one upon d y by d x is equal to d v by d x हो जाएगा। सो यार यहाँ से d y by d x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा d v by d x minus one. So यार this is equation number one, this is equation number two. अब पहले तो आप क्या करें यहाँ पे d y by d x और यहाँ पे लिखें we square, because हमने इसको we let किया है तो इसको हमने यहाँ पे लिख दिया। अब क्या हो जाएगा यहाँ पे d y by d x की जगह पे ये वाली वैल्यू को पुट कर देंगे। सो यार ये हो जाएगा d v by d x minus one is equals to v square. So अब क्या करना है यहाँ पे इसको सेपरेट कर देंगे तो यार ये v का Function है तो इसको इसके पास में ले आएंगे तो यार इसको ऐसे लिख सकते हैं d v by d x is equal to v square plus one, और यहाँ से ये पूरा जो है वो v के Function के पास में चला जाएगा। तो यार ये हो जाएगा d v by v square plus one is equal to x हो जाएगा। तो यहाँ से इसका इंटीग्रेशन बिल्कुल इजीली कर सकते हैं। ये जो है वो tan inverse v बन जाएगा और ये जो है वो x plus सी हो जाएगा। तो यहाँ से v की वैल्यू को रिप्लेस करेंगे तो tan inverse x plus y plus one is equals to x plus c हो जाएगा। तो इस टाइप से आप किसी भी differential equation जो कि इस फॉर्मेट में है और यहाँ पे a x plus b y plus c का वो Function है उसको हम बिल्कुल इजीली सिंप्लीफाई कर सकते हैं। सो I hope आपको सेपरेबल ऑफ वेरिएबल का जो कंसेप्ट है वो बिल्कुल इजीली अच्छे से समझ में आया होगा। So thanks for watching this video, keep watching M S Maths and subscribe the channel M S Maths.